प्रोफेसर बड़ा बिजनस और वेलकम टू बड़ा बिजनस जूनियर बीबी जूनियर में आपका स्वागत है ये ऐसा प्रोड़क्ट है जो आपके बच्चे की लर्निंग को टॉप क्लास बनाता है एक नए लेवल तक पहुंचाता है तभी हम लोगों ने इसकी थीम जो र तो आपको एक्जाम के साथ वाली एजुकेशन देते है यानि नर्सरी से लेके बारवी तक या कुछी सब्जक्ट की एजुकेशन देते है या फिर जो अपस है वो आपको कुछ स्किल के थोड़े बहुत ओर सिस देते हैं जो इन्हांस करता है आपके सोचने का तरीका, पर हमने आपको जो product दिया है जिसको हम बड़ा business junior कह रहे हैं इसमें ये दोनों का मिश्रण है तो आपको school की education जो बहुत important है हम उसको भी आपको एक बड़े ही engaging और interactive तरीके से समझाएंगे और जो school के बाद की education होती है उसको भी हम बहुत ही अच्छे तरीके से ऐसी skills हम बच् competition को face कर सके भीड में पीछे ना रहे जाए हर चीज में आगे रहे अपना जो उसको अपना अपनी बात रखना आए ये बहुत important है क्योंकि अब दुनिया बदल रही है पढ़ाई के साथ साथ ये skills future ready skills होना भी बहुत जरूरी है तो अब मैं क्योंकि मैंने एक base बना दी है कि ये बड़ा business junior product में है क्या तो अब मैं आपको एक quick demo देना चाहूंगी कि इसके features क्या क्या है मैं आपको इस app का एक tour दूँगी इस learning platform में 50,000 से ज्यादा के modules है videos है 3D, 4D, 2D animation के साथ इसमें आपको quizzes मिलती है इसमें interactive sessions है इसमें 10,000 से ज्यादा games है इसमें geography में map work समझाया ग याद करने के लिए पूरी sheets है, real life videos से आपको पढ़ाई कराई गई है, fully solved NCRT books के सवाल और उनके जवाब है, दसवी के लिए toppers की answer sheets है ताकि आप board में सही जवाब लिख सको अच्छे number ला सको, history समझाने के लिए history की timeline बना दी है, बोरिंग तरीके से history नहीं समझनी पड़े तो वो doubt भी पूछ सकता है, और हमने कुछ इसमें special content भी डाला है, ऐसे बच्चों के लिए जो dyslexia से सफर करते है, dyslexia एक learning disorder है, तारे जमीन पर आपने देखी होगी, उसमें इसके बारे में काफी विस्तार में तो बताये ही गया है, इसमें बच्चों को लिखने और पढ़ online भी देख सकते हो, और offline भी देख सकते हो, दोनों modes में देख सकते हो, अब जड़ा आप की तरफ अपनी नजर डाले, मैं आपको दिखाना चाती हूँ कि हमने इस आप को कैसे device किया हुआ है, इसके UI UX से थोड़ा सा मैं आपको परिचित कराना चाती हूँ, तो आप देखें study खोलते हैं, study actually खोल जाता है, practice और performance, यह हमारे app के 3 main pillars है, 3 parts है, अब मैं अगर आपको कोई भी class खोल ले हैं, अगर हम class 10th भी खोल रहे हैं, जैसी आप अपनी class 10th खोलते हैं, या कोई भी class खोलते हैं, आप देख सकते हैं, यह 3 भाग, यह 3 pillars आपको एकदम app के बीच में द इसमें high quality animated content है, और सारे बाकी के features हैं, जैसे जो मैंने आपको बताए, जिसमें quizzes है, interactive games है, worksheets है, कही कही formula master है, तो यह जो सारी चीजे हैं, यह आपको study section में मिलती है, study section में आपको सिरव एक चीज करनी है, आपको menu से, जब आप अपना class चूज करते हैं, आप किसी भी जब subject में जाएं, आपको अपना board चूज करना है, और अपनी किताब चूज करनी है, उस board की जो आप पढ़ते हैं, उस subject के लिए, जैसे यहाँ पर मैं board CBSE चूज कर रही हूँ, हमारे पास CBSE, ICSE और 15 ऐसे state boards का content है, तो जो board आप पढ़ते हैं, जिस board से आप पढ़ते हैं, आप select कर सकते हैं, और हमने कम से कम 3,000 से ज्यादा publishers, 3,000 से ज्यादा publishers की किताबें इसमें मैप करी हुई है, तो definitely आपका जो भी content है, जो आप पढ़ रहे हैं, आपको इसमें मिलेगा ही मिलेगा, in fact उस से कई ज्यादा मिलेगा, अगर आप देखना चाहें, कि दूसरे publishers ने क्या chapters डाले हैं आपके subject में, अभी जैसे मैंने default to use करा हुआ है यहाँ पर, तो ये तो हो गए आपका study का part, जब study के part से अगर हम पीछे जाएं, तो अगला part जो है वो आता है practice का part, अब practice में क्या है, practice session में आपके पास 1,00,000 से भी ज्यादा questions का question bank है, आप अपने जो भी आपने chapters पढ़े, जो भी subject पढ़ा, आप उसको practice कर सकते हैं इन सवालों के थ्रू, आप एक या एक से ज्यादा chapter भी चूज कर सकते हैं अपनी practice करते वक्त, जैसी आप select करते है chapters, वो एक random quiz के form में, एक format ले लेता है और आपको questions दिखाता है, इससे बच्चा जितनी चाहे उतनी बार practice कर सकता है, अगर मैं civics खोलूं, अभी जैसे मेरे सामने civics है, मैंने इसमे chapter 1 चूज किया, chapter 2 भी चूज करा और मैंने start कर दिया, क्यूंकि मैंने 2 chapter पढ़े अभी physics के, जैसी मैं ये start करूंगी, मेरे को एक quiz के तरीके से questions आने शुरू हो जाएंगे, आप देखरों, यहाँ पर time limit भी मेरी शुरू हो चुकी है, और मैं इसका जवाब दे रही हूँ, अगर मैंने इसका जवाब दिया, submit करा, इसके जवाब के बाद मैं next question पर पोचती हूँ, मैंने उसको select कर लिया, मैं फिर तीसरे पर जा रही हूँ, ऐसे मैं जल्दी जल्दी सारे कर रही हूँ, select, अभी मैं submit कर रही हूँ, बीच में a quiz, अब जैसे मैंने submit करी quiz बीच में, अब आप देखेगा मेरा overall subject performance कैसे आया, वो एकदम मुझे दिख जाता है, तो मैंने attempt 5 question किये, जिसमें से 4 सही थे और 1 गलत था, तो ये मेरा subject-wise performance का एक graph आ गया, नीचे मेरा chapter-wise performance का graph भी आ गया, क् कि मैंने 2 chapter choose किये थे, तो पहले chapter में मेरा कितना score हुआ, और दूसरे chapter के सवालों में मेरे को कितना score मिला, ये मेरा एक subject performance review, एक analysis आ जाता है test का, मेरा इस practice section में, अगर मैं चाहूँ इस test को दुबारा देखना, तो review test में भी मैं जाके इसको दुबारा देख सकती हूँ, और म इसमें बहुत ही फाइदा है, इसमें test report साथ में आ जाती है, जिसमें मुझे पता चलता है कि मैंने कैसा perform किया है, अब अगला, जो हमारा तीसरा pillar है, हम उस पे आ जाते हैं, वो है performance, मैं performance पे क्लिक करती हूँ, तो performance में आप देखेगा, ये हमारे 3 parts खुलते हैं performance में, एक है analysis, एक है track record और एक है suggestions, तो performance में क्या है, उसको पहले analysis वाले part में, overall performance दिख जाती है माबाब को, कि बच्चे ने कैसा perform किया है subject में, और फिर chapter wise performance ये subject wise performance होती है, ये जो performance है, ये directly आपके practice questions से linked है, तो जितने ज्यादा आप practice questions करोगे, उतना ही आपकी performance के बारे में पता तो जैसे मैंने पहले दिखाया था, ये मेरी performance थी, मैंने जितने questions civics में attempt किये, ये मेरी subject wise performance है civics की, अब मुझे अगर track record देखना है, ये मेरे हर test की report देता है, basically बच्चे ने जो भी test दिया होगा, वो माम आपको दिखेगा कि बच्चे ने वो test कब दिया है, date, time, कितने marks उ तो ये हो गया track record, और ये है suggestions, ये कुछ interesting तरीके से थोड़े emojis के साथ हमने अपने app में डाली है, suggestions में आपको ये पता चलता है, कि बच्चे को suggestions देते हैं कि कहां वो थोड़ा weak है, कहां उसको improve करना चाहिए, कहां वो अच्छा है और इसको बहुत focus करना चाहिए, तो ये suggestions वो देख सकता है, अभी हम civics की देख रहे हैं, ऐसी हम English की देख पाएंगे, geography की देख पाएंगे, यहां पे अभी आपको no suggestions देख रहे हैं, क्योंकि मैंने कोई practice question attempt ही नहीं किया था, तो ये एक performance का pillar है, जो parents को बहुत help करता है बच्चे की progress देखने के लिए, उनको पता च के बच्चा क्यूशन में कैसा perform करके, कहां उसके weak areas है, कहां आपको वो report नहीं मिलती, इसमें आपको कम से कम वो report एकदम सामने दिख रही है, जिससे आपको पता चल रहा है कि आपका बच्चा exactly कैसा perform कर रहा है, और कहां उसको improvement की जरुत है, और कहां वो actually बहुत अच्छा ह तो ये थे हमारे app के तीन main pillars, जो मैंने अभी आपको समझा है, तो ये तो था हमारा exam के साथ भी का section, इसमें एक और section जो जुड़ेगा वो होगा exam के बाद भी का section, और इसको हमने दो parts में divide किया है, एक future ready skills, क्या होती है future ready skills, जो बच्चे को मानसिक तरीके से तयार करती है, जो इतना competitive दुनिया है, उसमें shine करने के लिए, जिसमें आपको confidence building पे, आपको बोलना कैसे है, public speaking कैसे करनी है, stage से नहीं डरना है, ये सब सिखाते हैं हम, जिसमें आपको problem solving attitude कैसे बनाना है, conflict लडाई, ऐसी situation को कैसे manage करना है, आगे चलके teams में आप कैसे काम करोगे, पुरी म आंसिक्ता बदल जाती है, अगर बच्चे को पहले से ही इन सब skills की training मिलती जाए, और दूसरी और जो हम सिखा रहे हैं, वो है entrepreneurship क्योंकि entrepreneurship में हम माहिर है, और अगर बच्चे को बच्पन से ही entrepreneurship mindset build करना सिखाया जाए, तो बच्चे का outlook बहुत बदल जाता है चीजों की तरफ वो सिरफ job लेने के लिए ही नहीं पड़ता, वो job बनाने के लिए पड़ता है, तो पूरा entrepreneurship का एक curriculum है, जिसमें उसको उसके basics, finance के basics समझाए है, branding क्या होती है, marketing क्या होती है, कैसी skills होती है entrepreneurship में, go to market strategy क्या होती है, लोगों की idea कैसे लोग generate करते हैं, तो एक पूरा holistic approach, कहते है 360 degree development approach हमने बच्चे के लिए यूज की है, इस app में तभी हम इसको exam के साथ भी और बाद भी का हमने tagline चूज की है, क्योंकि साथ तो बहुत लोग निभा रहे हैं, बाद में लोग छोड़ देते हैं, हम बाद में भी आपको पकड़ के रखेंगे, thank you